कब श्री कंगा नगर की बात कर लेते हैं कहां जहां पर कल जमकर ओले गिरे हैं शाम को जमकर ओला बारी हुई सबसे ज़्यादा ओले श्री विजय नगर शेत्र में गिरे जहां कई देर तक को ओलो की बारिश से सड़क, खेद और मैदान ओलो से अट गए 60 किलो मीटर पर की घंटे की रफतार से आए अंधर के बाद से बरा बरसात और ओले गिरे इससे जिले में करोडो रुपे का नुक्सान हुआ घरसाना, अनूबगर, सूरतगर, राय सिंग नगर, करनपुर, गज सिंग पुर और विजय नगर में बरसात के साथ होले गिरे इससे फसलों को भारे नुक्सान हुआ तो ये तस्वीरे श्री गंगानगर के आप देख रहे हैं, कल जब अचानक मौसम बदला, तो लोग समझ नहीं पाए कि आखिर ये आंधी है या फिर बारिश का मौसम, हाला कि अब जब तस्वीरे आप देख रहे होंगे, तो किस तरह से बारिश हो रही है और इसके साथ ही ओले भी गिरे है दूसरी तस्वीर जो आप देख रहे हैं, वहाँ बर्फ की परत दिखाई दे रही है तो जब बारिश हुई ओले गिरे तो ये परत इस तरह से जम गई, हाला कि आपको बताएं सबसे ज़्यादा ओले श्री विजनगर शेतर में गिरे हैं कई देर तक को ओलो की बारिश सड़क पर देखी गई और ये तस्वीरे बया कर रही है उन तस्वीरों को कि किस तरह से खेत में ओले गिरे, सड़कों पर, शेहरों में ओले गिरते नज़र आ रहे हैं इसे जिले में करोडो रुपे का नुकसान हुआ है घरसाना, अनूबगड, तूरदगड, रायसिंग नगर, करनपुर, गसिंगपुर इन सभी जगों में बरसात तो हुई है और साथी में ओले भी गिरे हैं पस्वीरों को किसा नुकसान हुआ है ये भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं और हमारे समवादाता सुनील जुरदए है सुनील तस्वीरे हम देख पा रहे हैं कि किस तरह से बारिश हुई है, नुकसान हुआ है, आज की क्या स्थिती है और किसानों की फसलों को कितना नुकसान हुआ है। वाद में ओलावस्टी तोपड़ गर दी और उसके बाद में लगातर बारिसाने के कारण और परसने बिल्कुल दबाद हो चुकी है जादा नुकसार राय सेनेगर विजयनेगर अरूपगट गसाना और शूर्टकट खेचर में यह सबसे जादा नुकसान देखा जा रहा है औ और आज का जो मुसम है बिल्कुल साफ है आलागी बादल बिल्कुल चाहिए है सुबह थोड़ी बहुत पारिस हुई थी उसके बाद में अब दर पारिस नहीं होई है और जो परसासने वो लगातर खेतों का नेक्सर कर रहे हैं और थोड़ी देर बारे करी 12 वज़े किसानो को काफी नुक्सान हुआ है शेहर की बात करें तो शेहर में कितना नुक्सान हुआ क्या कोई जनहानी भी हुई है। वर्षासन ने भी बात कीता है तो इसकानों का पीमपर पेतावार होगी है इतना नुकसान आठ को बात कीते हैं जो बड़े फुदर को लोग है तो फदर कुछ की तो बलग किते हैं तो किसानों को अब निराशा हाफ लगी हाला कि बंपर फसल हुई थी और यही लग रहा था कि अब इस फसल से काफी फाइदा होगा लेकिन अब ओला वरश्टी के बाद किसानों में निराशा है